नमस्कार किसान भाइयों किसान भाइयों, अगर आप khet wali solar को ऑनलाइन खुद ही अपने घर पर अप्लाई करना चाहते हैं तो चलिए आपको उसकी संपूर्ण जानकारी देते हैं कि आप घर बैठे ही उसे कैसे online apply कर सकते हैं। तो इसके लिए किसान भाइयों आपको कुछ नहीं करना है, आपको आ जाना है गूगल क्रोम या किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको सरल लिख देना है, सरल पोर्टल, इसे सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद आपके सामने पहला ही जो ऑप्शन है उस पर आपको क्लिक कर देना है, इस ब्लू लिंक वाले ऑप्शन पर। इसके बाद किसान भाइयों आपको थ्री डॉट पर जाना है और इसे डेस्कटॉप साइट में ओपन कर लेना है ताकि जो विंडो है वो कंप्यूटर और लैपटॉप जैसी दिखने लगे और आपको यूज करने में आसानी हो। अगर आपने अभी तक सरल Haryana पोर्टल पर registration नहीं किया है, अपनी आईडी नहीं बनाई है, तो न्यू यूज़र पर क्लिक करके आप अपनी आईडी बना सकते हैं। इस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा कि आप आईडी कैसे बना सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स किसान भाइयों यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर अपनी आईडी को लिखना है और यहाँ पर अपने पासवर्ड को, ये जो कैप्चा कोड आप देख पा रहे हैं ये आपको यहाँ ऐसे का ऐसा नीचे लिख देना है और सबमिट पर क्लिक कर देना है। लॉगिन करने के बाद किसान भाइयों आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस शो होगा, इस प्रकार की साइट आपको दिखेगी। इसके बाद आपको अप्लाई फॉर सर्विसेज पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ऑल अवेलेबल सर्विस आपके सामने यहाँ पर दिखेंगी, उन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च का ऑप्शन सोलर आप यहाँ पर लिख देना ताकि जो सोलर की लिस्ट है वो यहाँ पर आपको शो हो जाए। ये सोलर आप अप्लाई कर सकते हैं। इन्हीं में जो ये सोलर है ये फोर्थ ऑप्शन वाली जो चौथा ऑप्शन है वो आपको सिलेक्ट करना है, apply solar water pump scheme, इस पर आपको क्लिक करना है। किसान भाइयों यहाँ पर जो आप फॉर्म देख रहे हैं वो आपको यहाँ पर डाउनलोड कर लेना है। ये फॉर्म आपको डाउनलोड करके प्रिंट करवा लेना है और इस फॉर्म में आपको यहाँ पर अपना नाम, क्षमता कि आप कितने एचपी की सोलर लेना चाहते हैं, यहाँ पर टाइप जो आपकी मोटर कि आप कौन सी मोटर लेना चाहते हैं, कि आप जो एसी वाली लेना चाहते हैं जो बिजली और सोलर में दोनों में चलेगी, और जो डीसी की मोटर होती है वो अकेली जो सोलर है उसी के माध्यम से चलाई जा सकती है। इसके बाद आप सरफेस या समरसीबल कौन सी मोटर लेना चाहते हैं। सरफेस जो ऊपर वाली मोटर होती है मैना ब्लॉक, और समरसीबल जो नीचे डाली जाती है बोरिंग के अंदर वो मोटर होती है। यहाँ पर कंट्रोलर आप नॉर्मल लेना चाहते हैं, नॉर्मल केवल जो सोलर है जो आपकी मोटर है उसी को चलाएगा, और जो यूनिवर्सल एक इसके अंदर इस बार कंट्रोलर दिया गया है वो आपके पूरे घर को चला सकता है। इसके बाद आपको यहाँ पर अपनी कंपनी को सिलेक्ट करना है कि आप किस कंपनी की सोलर अप्लाई करना चाहते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको सभी प्रकार की यहाँ पर जानकारी मिल जाएंगी। इसके बाद किसान भाई यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप यहाँ पर आपको हस्ताक्षर करने हैं, यानी अपना यहाँ पर साइन करना है, अपना नाम लिखना है और यहाँ पर डेट लिखनी है।
इसके बाद आपको इसको अपने फ़ोन में ही चाहे फ़ोटो खींच सकते हैं, फ़ोटो खींचकर इसका एक पीडीएफ बना लेना है। इसके बाद किसान भैया फिर से आपको थ्री डॉट पर जाना है और इसे डेस्कटॉप साइट में ओपन कर लेना है। यहाँ पर आपको प्रोसीड टू अप्लाई पर क्लिक करना है इस वाले ऑप्शन पर। इसके बाद किसान भाई यहाँ पर आपको अपनी family ID, I have family ID पर इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर अपनी फैमिली आईडी फिल करनी है और फैच फैमिली डाटा पर क्लिक कर देना है। इसके बाद किसान भाइयों आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और जिस मेंबर के नाम आप registration करना चाहते हैं उसको यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है और आपको सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपकी फैमिली आईडी में जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी आएगा चार अक्षरों का, वो ओटीपी यहाँ पर आपको फिल कर देना है और क्लिक here verify OTP पर आपको क्लिक कर देना है इस वाले ऑप्शन पर यहाँ पर। इसके बाद किसान भाई यहाँ पर आपको इंडिविजुअल सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको बहुत ऑप्शन दिखाए जाएंगे, लेकिन आपको इंडिविजुअल वाले ऑप्शन पर सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको एक बार फिर से यहाँ पर क्लिक कर देना है ताकि साइड वाला ऑप्शन हट जाए। यहाँ पर आपको रूरल सेलेक्ट करने देना है। अगर आप गांव से बिलोंग करते हैं रूरल वाला ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको पहले अपनी डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करना है। किसान भाइयों मैंने यहाँ पर एक डमी जो गलत डिटेल फिल कर रखी है वैसे ही यहाँ पर आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करनी है। इसके बाद यहाँ पर अपना ब्लॉक, यहाँ पर अपने विलेज का नाम। इसके बाद किसान भाई यहाँ पर आपको पिन कोड लिखना है और यहाँ पर डाकघर यानी अपने पोस्ट ऑफिस का नाम। इरिगेशन सिस्टम, यहाँ पर जो उद्देश्य है आपका वो सिलेक्ट करना है कि आप इरिगेशन के लिए कर रहे हैं तो आपको इस पर क्लिक करना है। आपकी जो ज़मीन कितनी है टोटल एकड़ में आपको लिखनी है कि एक किले के बराबर एक एकड़ होता है, तो इस हिसाब से आप देख लीजिए। इसके बाद किसान भाइयों यहाँ पर अपनी विधानसभा का नाम यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है जो आपका हलका होता है उसका। इसके बाद किसान भाई यहाँ पर आपको लघु सिंचाई प्रणाली का कोई आपके पास कोई भी इंस्टॉलमेंट आपने करवा रखी है तो यहाँ पर आप यस कर सकते हैं। इसके बाद किसान भाई अगर आपके पास अंडरग्राउंड पाइपलाइन है तो यहाँ पर आपको यस करना है वरना नो करना है। अगर आपके पास बिजली का कनेक्शन है तो यस करना है वरना नो करना है। और अगर बिजली के कनेक्शन में आप यस करते हैं तो फिर आपको कनेक्शन नहीं मिलेगा। यहाँ पर किसान भाई आपको कंट्रोलर का टाइप सेलेक्ट करना है। जो कंट्रोलर नॉर्मल होता है वो केवल आपकी जो मोटर है उसे ही चलाएगा और जो यूनिवर्सल solar pump कंट्रोलर है वो आपके घर के पदार्थों को भी चला सकता है, लेकिन इस पर आपको सब्सिडी नहीं मिलेगी, वो आप पहले ही पता कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको मोटर की क्षमता सेलेक्ट करनी है कि आप सरफेस यानी मैना ब्लॉक मोटर लेना चाहते हैं या फिर जो समर्सिबल मोटर होती है वो डीसी में लेना चाहते हैं या एसी में लेना चाहते हैं, या फिर आप कितनी एचपी की मोटर यहाँ पर लेना चाहते हैं। यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं कि ये ये मोटर हैं और इन क्षमताओं में ये दिखा रखी हैं। इसके बाद यहाँ पर आप नीचे जब देखेंगे तो आपके सामने और डिटेल भी शो होंगी। तो यहाँ पर आपको यहाँ पर पहले सिलेक्ट करना है, फिर यहाँ पर अपनी एक कंपनी, कोई भी आप जो कंपनी है वो एक कंपनी यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं, जो भी आप कंपनी लेना चाहते हैं। इसके बाद जब पहले दोनों चीज़ सेलेक्ट करने के बाद एक बार यहाँ पर मोटर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दें, ताकि जो आपकी ये जो शेयर हैं, फिर एक बार इस पर फिर क्लिक कर दें ताकि जो यहाँ पर पैसे हैं वो दोनों जगह आ जाएं। क्लिक कर दें, ऑटोमेटिक आ जाएंगे दोबारा। नीचे आपको अपने बैंक का नाम सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर जो आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर अपनी ब्रांच यानी शाखा का यहाँ पर अकाउंट टाइप सेविंग है या करंट है। इसके बाद नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पर अकाउंट होल्डर का नाम यहाँ पर फिल कर देना है। यहाँ पर आपको हर जगह टिक लगा देना है। टिक लगाने के बाद किसान भाइयों जो कैप्चा कोड आप देख पा रहे हैं वो ये कैप्चा कोड यहाँ पर फिल करके आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। एक बार आपको ऊपर अपनी जानकारी फिर से एक बार चेक कर लेनी है कि कोई गलती तो नहीं है। कोई गलती हो गई है तो आप एडिट करके यहाँ पर ठीक कर सकते हैं। यहाँ पर एडिट का बटन आप देख पा रहे हैं, वरना आपको अटेन, अटैच एंड एक्सर पर क्लिक कर देना है। तो चलिए क्लिक कर लेते हैं। किसान भाइयों यहाँ पर जो मैंने आपको फॉर्म बताया था वो डाउनलोड जो आपने किया है वो फिल करके यहाँ पर आपको उसका पीडीएफ अपलोड करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको इसे सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर अपनी ज़मीन की फर्द यहाँ पर आपको अपलोड करनी है पीडीएफ के अंदर, उसकी फ़ोटो खींच के भी आप पीडीएफ बनाकर अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद अगर आपके पास यहाँ पर जो और डॉक्यूमेंट बचे हुए हैं अगर हैं तो आप अपलोड कर दीजिए, वरना इनकी ज़रूरत नहीं है। इसके बाद आपको किसान भाइयों क्या करना है, आपको नीचे आकर सिंपली सेव एंड एक्सर पर क्लिक कर देना है। यहाँ से जो डॉक्यूमेंट आपने अपलोड किए हैं वो एक बार आप चेक भी कर सकते हैं और अपनी ऊपर डिटेल भी देख सकते हैं। इसके बाद किसान भाइयों आपको कुछ नहीं करना, आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपकी एप्लीकेशन है वो सबमिट हो जाएगी और आपके सामने पीडीएफ शो हो जाएगा। चलिए आपको दिखाते हैं। किसान भाइयों जो आपको ये एप्लीकेशन के दो पेज दिए गए हैं, यानी पीडीएफ के अंदर जो का ही काम होता है कि आपको जो ई चालान है वो बैंक में जाकर कटवाना है।
किसान भाइयों बैंक में पैसे जमा करवाने के बाद जब आप ई चालान करवा लेते हैं उसके बाद आपको क्या करना है, अपनी आईडी को लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपके सामने टेक एक्शन का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है।
नंबर यहाँ पर फिल करना है, ट्रांजैक्शन आईडी फिल करनी है और जो ई चालान बैंक के द्वारा हुआ है उसकी जो कॉपी है वो यहाँ पर आपको अपलोड कर देनी है। अपलोड करने के बाद आपको सिंपली सबमिट पर क्लिक कर देना है। केवल इतना काम है। सबमिट करने के बाद आपको ये जो फॉर्म है अपने ऑफिस में जमा करवा देने हैं, चाहे वो एडीसी ऑफिस हो, जहाँ भी आपको बताया जाता है वहाँ पर आपको ये जो डॉक्यूमेंट है वो जमा करवा देने हैं। आपको डीसी ऑफिस या एडीसी ऑफिस से संपर्क कर लेना है, वहाँ पर आपको जल्द से जल्द ये फॉर्म जमा करवा देने हैं ताकि जो आपकी सोलर है वो लग सके। तो धन्यवाद किसान भाइयों, अगर आपको इससे संबंधित कोई और समस्या है तो आप मुझे comment कर सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई जरूर दूंगा और आपकी पूरी सहायता करूंगा। तो धन्यवाद किसान भाइयों, जय हिंद, जय भारत, जय Haryana, जय जवान, जय किसान।